प्रेंच सब्सक्राइब दी आस्मेकनोलोजी चैनल और हिद दे बैल आइकन तो अगर आपने मेरी पिछली वीडियो नहीं देखी तो आप उन वीडियो को देख सकते हैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा तो आपने देखा होगा कई बार क्रियेट करते हैं को तो कई बार क्या होता है फॉर्मेट हमारा काफी लंबा हो जाता है नौदा स्पेस तक चला जाता है तो जब में सॉफ्ट में वह स्क्रॉल करके देखना होता है तो हम हैडिंग को फ्रीज कर लेते हैं और स्क्रॉल करके इजली देख लेते हैं बड़ जब में कभी नहीं हाता है तो अगर आप चाहते हैं कि हमें हर एक पेज पे वह heading printed चाहिए तो उसे कैसे करेंगे और उसी किसाथ साथ different type से print कैसे ले सकते हैं pages में वह मैं आपको इस video बताऊंगा तो अगर friends start करते हैं तो फ्रेंट जैसे क्या आप देख सकते है मैंने एक प्रेट की शीट खोल ड़किया है, ये फॉर्मेट काफी लंबा है येजित तक आप देख सकते हैं, तो जैसे हम Phrint की कमांड देते हैं, तो आप यहां देख सकते हैं यहां इसके तो जैसे मैं स्क्रॉल करता हूं नीचे तो second और third page पर इसकी heading repeat नहीं हो रही है तो वो हम कैसे repeat करेंगे है वो बताता हूं मैं आपको तो सबसे पहले तो मैं आपको बताता हूं जैसे अगर हमें soft में से देखना हूं हमें print नहीं लेना इसका और आप देख सकते है heading की move कर रही है तो इसे हम कैसे freeze करेंगे आप यहां पर यहां पर यहां आइकन बना हूँ है इस नीले icon को मतलब जिसमी cell को आप प्लिक करेंगे उसके ऊपर की row और उसके side की row right side की row freeze हो जाएगगे तो आपको अपनी current cell वहीं दिखानी है तो जैसे कि मैं यहां पर select कर लेगा हूँ पहले यह मैं select कर लिया है एक के नीचे इससे उपर मेरी rows freeze हो जाएगे और इसके side की मेरे columns freeze हो जाएगे तो मैं freeze pane के click करता हूँ और freeze pane के click कर देता हूँ तो जैसे कि आप यहां देख सकते हैं margins आ गये हैं यहां पर इस side में और यह vertical भी आ गया margin तो जैसे अब मैं format को move करूँगा तो आप देख सकते हैं print में नहीं आ रही है print में repeat नहीं होड़ी हमारे adding तो उसके लिए में क्या करना पड़ेगा back कीजिए आप पहले तो यहां पे views के side में review data formula और यहां पे है page layout ठीक है अब आप select करनी है आप नीचे से बीचे से भी कोई रोग repeat कर सकते हैं और और उपर से भी कर सकते हैं कितने भी असे बीचे स्क्सार्फ पांच तक row हमारी repeat होगी इसछेक्ट हो बहुत हें तो अब मैं आपको स्कॉल करके दिखाता हूं तो आप दिख सकते हैं नीचे पेज इसके बदल रहे हैं और हमारी जो हैडिंग है वो हर एक पेज के रिपीट हो रही है तो इस तरह से हम इस प्रिंट को ले सकते हैं ठीक है अब और कुछ तरीके व्यादर हो मैं प्रिंट लेने के आपको जैसे कि यह दूसरी शीट है हमारी एक सब्सक्राइब यह जितनी की सीट्स है ना विस शीट्स मिलके एक वर्पुक पुराती है पूरी जो कि यह पूरी फा इसका supporting data लिखा हूँ है reference के लिए तो अगर मैं print की command देता हूँ ctrl p करके तो आप देख सकते हैं यहाँ पे three page शो कर रहा है यह यह हमारा format आ रहा है कुछ supporting data भी आ रहा है और कुछ और भी लिखा हूँ इस page पे लिखा है बट हम चाहते हैं जो इसका format है यह हम print करें तो इस set करने से पहले आपको select करना पड़ेगा तो पहले हम अपने format में select कर लेते हैं जो जो मैं print करना है तो यह मैंने select कर लिया ठीक है अब मैं print area पे click करूँगा और set print area पे click करूँगा तो मेरा print area select हो गया ठीक है मैं command देता हूँ print की तो उतना ही print होगा जितना उस area में लिखा ह होगा जैसे कि आप देख सकते हैं प्रिवियू में अब बैक करते हैं अब दूसर तरीका में आपको बताता हूं सबसे पहले आप प्रिंट एरिया को क्लियर कर दीजिए तो अब आपको यह जितना फॉर्मेट है यही प्रिंट करना है या फिर कुछ स्लेक्टिड एरे प्रिं यहां पर लिखा हुए नीचे प्रिंट एक्टिव शीट्स इस पर आप क्लिक कीजिए यह फ्लैग निकल के आया तो आप यहां देख सकते हो यहां पर ऑप्शन से रखे हैं और भी प्रिंट एंटायर वर्क्बुक जिसपर आप स्लेक्क कर दोगो तो पूरी वर्क्बुक अपकी प्रिंट हो जाएगी जितने शीट्स होंग इस वर्क्बुक में और नीचे आप लिखवा है प्रिंट स्लेक्शन तो वही प्रिंट होगा जो कि आपने स्लेक कर रखोगा तो आप इसमे ख्लिक कीजिए तो जैसा कि आप यहां देख सकते हैं प्रिंट प्रिव्यू म आपके बारे में तो अगर आपको वीडियो अच्छी लिगी तो फ्लीज वीडियो को लाइक जरूर करें और कुछ भी पूछना चाहते हैं उससे तो प्लीज मुझे कमेंट करें शेयर करें और ऐसी इंफरमिटी वीडियो देखने लिए प्लीज मेरे चैनल को को बात बैल आइकन को जरूर दवाए ताकि मेरे चैनल के अप्डेट्स आपको मिल जाए तो फ्रेंस मिलते हैं नेक्स वीडियो में तेल दान की प्लंडिंग की ग्रोइंग यां वी टेक्निकल